Hello friends, welcome to my YouTube channel Genius Study 2.0 पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में देखेंगे विज्ञान के, यानी कि जो एग्जाम में बार बार क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं उनमें से हम 30 क्वेश्चन आप सभी के लिए लाया हूं। तो इस वीडियो को दोस्तों शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। लास्ट में आप सभी से क्वेश्चन पूछूंगा जिसका राइट आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। और ये वीडियो अपने हर एक दोस्तों के पास शेयर करना, क्योंकि और लोगों के पास जब ये वीडियो जाएगी तो उनको भी काफ़ी बेनिफिट होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर पूछा गया है। दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है कि एच सी एल अम्ल का स्रावण आहार नाल के किस भाग से होता है? तो दोस्तों हर एक प्रश्न के लिए मिलेगा आपको पाँच सेकंड का समय। तो आंसर आप कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आमाशय। एच सी एल यानी कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, इसका स्रावण जो फ्रेंड्स ये आहार नाल के आमाशय भाग में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं friends, question number two. Friends question number two पूछा गया कि स्वस्थ मनुष्य के शरीर में रक्त की कुल मात्रा कितनी होती है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कि स्वस्थ मनुष्य के शरीर में जो रक्त की कुल मात्रा होती है वो शरीर के वजन के सात परसेंट होती है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर तीन है कि साइट्रोट्रॉन एक ऐसा संयंत्र है जिससे उत्पन्न किया जाता है क्या? तो क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कृत्रिम मौसम। साइट्रोट्रॉन जो फ्रेंड्स है एक ऐसा यंत्र है जिससे कृत्रिम मौसम उत्पन्न किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर हो जाएगा कि न्यूटन गति का पहला नियम किससे संबंधित है? तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा जड़त्व। न्यूटन गति का जो फ्रेंड्स पहला नियम है ये किससे संबंधित है? तो जड़त्व से संबंधित है। ऑप्शन डी के राइट डी के साथ आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कि मानव शरीर की सबसे छोटी जो हड्डी है वो है स्टेपेज। दोस्तों हम बात करें कि मानव शरीर की जो छो-, सबसे छोटी हड्डी है ये कहाँ पर पाई जाती है? तो ये कान में पाई जाती है और ये मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है जिसका नाम है स्टेपेज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा सिक्स कि शरीर में पाया जाने वाली सबसे बड़ी ग्रंथ का नाम क्या है? दोस्तों ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि सबसे बड़ी ग्रंथ का नाम क्या है। तो दोस्तों मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी ग्रंथ है यकृत, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं लीवर। अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछे कि मानव शरीर में सब पाई जाने वाली सबसे बड़ी अस्थि कौन सी है, तो अस्थि की अगर बात करें तो फीमर होगा, क्योंकि जो जांघ में हड्डी पाई जाती है ना उसको अस्थि बोलते हैं और वो सबसे बड़ी हड्डी होती है। तो ये आपको भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा सेवन कि महासागरों में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है?
तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कि महासागरों में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए जो है सोनार यंत्र का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन सी के साथ इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा आठ। चलिए बताएंगे कि निम्न में से कौन मनुष्य की खोपड़ी में एकमात्र चलित हड्डी है। दोस्तों क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मैंडिबल हड्डी। ये जो फ्रेंड्स मैंडिबल हड्डी होती है ये मनुष्य की खोपड़ी में एकमात्र चलित हड्डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं friends, question number nine. Friends question number nine है कि भूकंप की तीव्रता मापने में किस यंत्र द्वारा प्रयोग किया जाता है, यानी कि भूकंप की तीव्रता मापने के लिए जो है किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सिस्मोग्राफ का। ऑप्शन डी के साथ इस प्रश्न का आंसर राइट आंसर हो जाएगा, जो सिस्मोग्राफ के द्वारा फ्रेंड्स भूकंप की तीव्रता को मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर टेन है कि क्या कारण है कि व्यक्ति चट्टानों पर प्रहार करते हुए चोटिल हो जाता है। तो दोस्तों राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, यानी कि प्रतिक्रिया के कारण। प्रतिक्रिया के कारण जो है व्यक्ति चट्टानों पर प्रहार करते समय चोटिल हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों अपना एक लाइक करके हमें मोटिवेट करिए, और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना इस तरीके की वीडियो देखने के लिए। चलिए इसका राइट आंसर बताएंगे कि प्रकाशीय फाइबर किस सिद्धांत पर कार्य करता है। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। फ्रेंड्स जो प्रकाशीय फाइबर होता है ना, ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर बारह हो जाएगा कि निम्न में से रक्त के निर्माण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है। तो क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, तो राइट आंसर हो जाएगा कि निम्न में से रक्त के निर्माण की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, तो हीमोपोसिस कहा जाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर तेरह है कि बार जो है किसकी इकाई है। ये क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा बार जो है फ्रेंड्स ये किसकी इकाई है, तो वायुमंडलीय दाब की, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। वायुमंडलीय दाब की इकाई क्या है, तो बार है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर चौदह है कि एम आर आई मशीन में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि चुंबकीय तरंग का। एम आर आई मशीन में जो फ्रेंड्स है ये चुंबकीय तरंगों का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप सपोर्ट करेंगे तो हम आपके लिए और भी अच्छा कर पाएंगे। तो आप मुझे मोटिवेट करने के लिए आप वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर पंद्रह की पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है। काफी अच्छा क्वेश्चन है लेकिन सिंपल भी है। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा कि पराश्रव्य तरंगों की जो आवृत्ति होती है फ्रेंड्स ये बीस हजार हर्ट्ज के भी ऊपर होती है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सोलह हो जाएगा कि मलेरिया रोधी दवा कुनैन किस एक पौधे से बनाई जाती है।
तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स मलेरिया रोग आखिर होता कैसे है? तो मलेरिया रोग जो फ्रेंड्स होता है ये मादा एनिफिलिजा मच्छर के मच्छर के काटने से होता है और इसकी जो दवा है फ्रेंड्स ये सिनकोना नामक वृक्ष से बनाई जाती है। ऑप्शन डी के साथ इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि सब्जियां जल्दी खराब हो जाती हैं क्यों? क्योंकि उसमें अधिक मात्रा में क्या पाया जाता है। तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स सब्जियां जल्दी इसलिए खराब हो जाती हैं क्योंकि उसमें अधिक मात्रा में फ्रेंड्स जल पाया जाता है, इसीलिए सब्जियां जल्दी खराब हो जाती हैं। इस प्रश्न का ऑप्शन बी राइट आंसर अगर आप बता रहे हैं तो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि वृक्ष के तनों में रहने वाले प्राणियों को क्या कहा जाता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वृक्षवासी। वृक्ष के तनों में रहने वाले प्राणियों को कहा जाता है वृक्षवासी। ऑप्शन ए के साथ इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि सिरके का रासायनिक नाम क्या है? तो मेरे प्यारे दोस्तों सिरके का रासायनिक नाम क्या है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा option number B acetic acid. इसका फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा सिरके का रासायनिक नाम जो होता है वो होता है एसिटिक एसिड। आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे, अगर आपने यहां तक वीडियो देखा है तो आप लोग मुझे कमेंट करके अभी बताइए तुरंत कि सिरके का यानी कि सिरके का जो पीएच मान होता है कितना होता है। फटाफट से आप लोग सभी लोग कमेंट करके बताएंगे इस प्रश्न का कि सिरके का पीएच मान कितना होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि किस पादप को शाकीय भारतीय डॉक्टर कहते हैं। काफी अच्छा क्वेश्चन है, इसको मैं आपको डिटेल के साथ समझाऊंगा कि किस पादप को शाकीय भारतीय डॉक्टर कहते हैं। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा आंवला। दोस्तों ये आंवला है, इसमें विटामिन सी सबसे ज्यादा मात्रा में पाई जाती है। विटामिन सी का रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड और ये खट्टे फलों में ज्यादा पाई जाती है। दोस्तों ये जो आंवला होता है इसमें सबसे प्रचुर मात्रा में जो है विटामिन सी पाया जाता है, इसीलिए डॉक्टरों ने इसे शाकीय भारतीय डॉक्टर कहते हैं और ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो जितने भी खट्टी चीजें होती है उसमें सभी में विटामिन सी पाया जाता है, तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 21 है कि धनिया में उपयोगी अंश कौन से होते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा पत्ते और सूखे फल। जो फ्रेंड्स धनिया होता है उसके हम पत्ते और सूखे फल का उपयोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 22 है कि पत्तों में दिखाई देने वाली शिराएं क्या कहलाती हैं। तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पत्तों में दिखाई देने वाली फ्रेंड्स शिराएं क्या काम करती हैं? तो वो पता है क्या काम करती हैं, चलिए आप लोग बताएंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा चालन का काम करती हैं। क्या? चालन का काम करती हैं पत्तियों में दिखाई देने वाली शिराएं। तो ऑप्शन डी के साथ इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 22 है कि किस पेड़ की छाल जो है मसाले के रूप में प्रयोग में की जाती है। यानी कि आपको बताना है कि किस पेड़ की जो छाल होती है मसाले के रूप में प्रयोग की जाती है। तो काफी सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, राइट आंसर हो जाएगा दालचीनी। दालचीनी की जो फ्रेंड्स है इस पेड़ की छाल जो है मसाले के रूप में प्रयोग की जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर है 24। चलिए बताएंगे कि निम्नलिखित में से कौन से प्रक्रम अंधकार के समय पादपों के साथ संबंध बनाते हैं यानी कि होते हैं। तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा 24 का।
तो बिल्कुल friends option D right answer हो जाएगा चालन और श्वसन। देख लेना फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन से प्रक्रम अंधकार के समय पादपों के साथ संबंध होते हैं, तो चालन और श्वसन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 25 देखने से पहले अगर आपने अभी तक फ्रेंड्स वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप सभी इसके रिक्वेस्ट है कि क्लास को लाइक करके हमें मोटिवेट करिएगा, ठीक है। और इस प्रश्न का राइट आंसर बताएंगे कि पृथ्वी की पपड़ी में सबसे ज्यादा पाई जाने वाली धातु कौन सी है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा एल्युमिनियम। पृथ्वी की पपड़ी में सबसे ज्यादा पाई जाने वाली धातु है एल्युमिनियम। इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर 26 है कि कमरे के ताप पर कौन सी धातु जो है तरल अवस्था में बनी रहती है। तो इसका राइट आंसर आप सभी को पता है, मुझे पता है, क्योंकि इसका राइट आंसर हो जाएगा पारद। यानी कि कमरे के ताप पर ऐसी कौन सी धातु है जो तरल अवस्था में पाई जाती है, तो वो फ्रेंड्स है पारद या फिर पारा भी कहते हैं, उसी को बोलते हैं पारद या फिर पारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 27। चलिए बताएंगे सभी गैसों में दूसरी सबसे हल्की गैस कौन सी है, यानी कि जितनी भी गैसें हैं उनमें से दूसरे नंबर पे कौन सी गैस है जो सबसे हल्की गैस है। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा हीलियम। हीलियम जो गैस है ये फ्रेंड्स दूसरे स्थान पर सबसे हल्की गैस है और ये जो है गैस गुब्बारों में भरी जाती है। और अगर हम बात करें कि सबसे पहले स्थान पे कौन सी सबसे हल्की गैस है तो वो हो जाएगी हाइड्रोजन। हाइड्रोजन जो सबसे पहले स्थान पे, दूसरे पे है हीलियम। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 28 है कि निम्न में से किसमें एम थ्री आयन बनाने की अधिकतम प्रवृत्ति होती है। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है काफी एग्जाम के लिए, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा एन। ध्यान से देख लेना, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 29 है कि निम्नलिखित में से किसमें स्टेनलेस स्टील में कठोरता आती है। तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन हो जाएगा सी, यानी कि कार्बन करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्टेनलेस स्टील की कठोरता जो फ्रेंड्स है कार्बन से आती है, तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 30 है कि भंडार बैटरी में क्या प्रयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 30 का, तो भंडार बैटरी में जो फ्रेंड्स है ना वो किसका प्रयोग किया जाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा सीसा का। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। वैसे जो बैटरी होती है, कार की जो बैटरी होती है उसमें क्या प्रयोग किया जाता है, तो उसमें सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। लेकिन ये पूछ रहा है कि भंडार बैटरी में क्या प्रयोग किया जाता है, तो शीशा राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। और फ्रेंड्स ये रहा इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, जिसका राइट आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है, वो भी डिटेल के साथ। अगर आपको नहीं पता है तो कल की वीडियो में मैं इसका आंसर बताऊंगा। आप लोग बताएंगे कि ट्राईनाइट्रोटोलुइन का प्रयोग कहां होता है। ऑप्शन है धातु को गलाने के लिए, दो धातुओं के गलनांक के लिए, अप, अपकर्षक के रूप में या फिर विस्फोटक के रूप में। तो इस प्रश्न का राइट आंसर आप सभी लोग बताएंगे। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। इस तरीके के अगर आप डेली वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।